हेलो दोस्तों स्वागत है अपनी यूट्यूब चनल अडवान साटो लेक्ट्रिकल में दोस्तों आप सब कैसे उम्मिद करता हूं आप सब बढ़िया होंगे दोस्तों आज हम एक सीवी 500 के पर काम करेंगे इसके अंदर एक बहुत अलग प्रकार का फॉल्ट है तो मैं आपको बताऊंगा ऐसे आपको कभी दिखे और मिले तो आईसा आपको कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा सबसे पहले अपना इसका एंटिन लगा है देख सकते हैं इसको इमो प्लेजर हम नहीं कह सकते क्योंकि यह एंटिन और चौथा आपना ट्रांसपोंडर लगाए ठीक है देख सकते हैं एड़ी 47 वाला ट्रांसपोंडर है अभी मैं मशीन के पर बताता हूं आपको सबसे पहले पावर को आन करू रहा होंगा ताल में लिक करा इमो का लिट नहीं रहा है ठीक है इसके कारण एक जो लाइट है आही नहीं रहा है तो मैं यह क्या करों कि इसके यह दिना ये वी नधर वीन चाहिंच कीत तो मैं इसको result कैसे करूं कि यह मुझे लगता है data का fault होगा कि एक मेरे भाई का ECM पुरा खिट आया है भाई IC दिक्कत तारिये करके दो बोलके तो अभी हम इसको result कैसे fault को result कैसे करें वह आज हम देखेंगे सबसे पहले हमारे पास महिंद्रा का वी एक्स डाइग होना चाहिए जो भी भाई के पास यह अवेलेबल नहीं है वह हमारे पास अवेलेबल हो जाएगा और वैस सपोर्ट के साथ मिल जाएगा चलो अभी टॉपिक के पर बताता हूं तालेवल आलेट आ नहीं रहा है अभी त देटा में कोई दिक्कत है तो मैं अभी आपको बताऊंगा सबसे पहले तो मैं अपना वी एक्स डाइक का जो सॉप्टेर होता है महिंद्रा का वो सॉप्टेर ओपन गर लता हूं आई फ्लैश वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है और बहुत बहतरीन इसके अंदर आप आपको मालूम पढ़ेगा देख सकते हैं वी एक्स डाइक हमारा कनेक्टेड है और ये 2345 प्रोटोकल है इसका यह हमने ओपन कर लिया है सबसे पहले हम इसको विन रीट करेंगे विन रीड हो चुका है मॉडल रीड करेंगे मॉडल भी रीड हो चुका है हम स्टार्ट कि यह काम मास्टर से भी काम कर सकते हैं ने बहुत सारे वीडियो में बना लिया आए ते नहीं होती है तो उन भाईों के लिए हम लाइक पूर्फ आपको करके बताएंगे है इसम तो होता ही है और angg fight in तो यह जितने मोडूल स्कें देब करेक्टेड है यह सारे वारिकाश्न कर रहा है जितने इसके अंदर ECM एक्टिव में है जितने इसके अंदर मॉडूल एक्टिव में वो इसके अंदर देखेगा मेरा इग्निशन आन है कि यह थोड़ा वीडियो बहुत लंबा होने वाला है आप स्टार्टिंग से आखिर तक देखेंगे तभी आपको मालूम पढ़ेगा प्लैशिंग करने के बाद भी आपको क्या क्या करना पढ़ेगा वह सब मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कि इसका जो काम करने के लिए थो इंजिन कंट्रोल माड्यूल और दूसरा MBFM ठीक इदर देख सकते हैं ग्रीटिक का मतलब यह है इसके अंदर माड्यूल जितने भी कनेक्टेड है वह दिखाएगा अभी मुझे ECM को कुछ छेट शानी नहीं करनी है मुझे MBFM के अंदर ताले वाला लेट मेरा आहीं नहीं नहीं आएगा ठीक अभी मैं MBFM को क्लिक करता हूं आटो में जाओंगा आटो में करने से बेनेफिट क्या रहता है अपने को आटोमेटिक जो उसके अंदर विन नंबर है वह विन नंबर के हिसाब से अबी यह पूछ रहा इसने आटोमेटिक उसका फाइल सारा कुछ दे दिया है 1001-3 देख सकते इसके पाइल वह बी सेम ही है ठीक है देख सकते हैं इसका पाइल नंबर है बढ़ रहा है और इधर आपको मैं बताओंगा जो अपना वी एक्स डाइग है वी एक्स डाइग के साथ ब्लू लाइट है वह बहुत तेजी के साथ ब्लिंग कर रहा है तो इसका मतलब हमारा जो फ्लैशिंग है वह चलू है इधर देखो यह सर्वर से फाइल डाउनलोड करे करने के बाद यह कंप्लेट हो जाएगा अब यह मेरी प्रोसेसिंग चलू है क्या यह हम करने के बाद हमारा काम होगा यह नहीं होगा वह हम देख लेंगे क्योंकि इसके अंदर इधर दिखो इसके अंदर एक इप्रॉम ऐसी भी आती है पच्चीसी सौला बोलके तो वह सबसे पहले मॉडूल को फ्लैशिंग करनी रहती है और उसके बाद इप्रॉम के अंदर डेटा दलना रहता डेटा दलने के बाद आप जैसे कोई भी प्रोग्रामर से आप की प्रोग्रामिंग करके काम में यूज में ले सकते हैं अभी देखो लगब 50% काम हो चुका है फ् सब्सक्राइब पूरा यह दो भी दिखना है कि सिक्टीवन परसेंट हो चुका है कि सब्सक्राइब क्योंकि मेरी जो इसके अंदर जो दिक्कत थी वह ताले वाला लेट आहीं नहीं रहें आएगा नहीं तो गाड़ी भी स्टार्ट होगी नहीं केम्यूकेशन भी जो तुम्हारा है यह केम्यूकेशन भी शायद नहीं होगा कि डेरेट आई से बी सीम बहुत सारे बदली कर देते हैं तो हमने आज जो बदल के हमने जो बी से मरें आज बहुत सारे बी से हमने यूज में लिया है यह प्रोसेस करने के बाद